दोस्तों मोटोरोला ने इंडियन मार्केट में फिर से अपना एक न्यू स्मार्टफोन moto e22s को लॉन्च कर दिया है, ठीक है। और इस फ़ोन को मैं लेने से आपको मना कर रहा हूं। इस फ़ोन में मुझे कुछ प्रॉब्लम दिखा है जो कि इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे और इससे भी बढ़िया स्मार्टफोन बताएंगे इस प्राइस रेंज पर जो कि आपके लिए बेस्ट होगा। लेकिन उससे पहले इस फ़ोन का करते हैं unboxing और बताते हैं कि इस फ़ोन के बॉक्स में क्या-क्या चीज़ें मिलता है और फ़ोन लुक के मामले में कैसा है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे ही इस फ़ोन के बॉक्स को खोलते हैं तो बॉक्स को खोलने के बाद आपको moto e22 smartphone मिल जाता है जो कि लुक वाइज ठीक ठाक है प्राइस के अकॉर्डिंग। और इस फ़ोन में एक 10 वाट का चार्जर मिल जाता है और उसके बाद इस फ़ोन में एक USB type C cable मिल जाता है। तो यही तीन कंटेंट इसके बॉक्स में मिलता है और फ़ोन लुक वाइज फ़ोन अच्छा है और हाथ में पकड़ने पर भी फ़ोन अच्छा फील होगा। प्राइस के अकॉर्डिंग ये सब चीज़ों में फ़ोन बहुत बढ़िया है। वहीं इस फ़ोन के बाकी specification का अगर बात करें तो ये फ़ोन IP52 के सर्टिफिकेशन के साथ आता है। तो थोड़ा बहुत छींटा पड़ गया या फिर डस्ट वगैरह चला गया तो, तो कोई खास फर्क आपके फ़ोन पर नहीं पड़ने वाला है। वहीं इस फ़ोन में USB type C port मिल जाता है और एक स्पीकर ग्रिल मिल जाता है और इस फ़ोन में डेडिकेटेड सिम कार्ड स्लॉट दिया गया है और इस फ़ोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है और इस फ़ोन में 3.5 mm का हेडफोन जैक भी मिल जाता है। वहीं इस फ़ोन के डिस्प्ले का बात करें तो इस फ़ोन में 6.5 इंच का H D plus I P S L C D display मिलता है जो कि 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है और इसमें 500 निट्स तक का पीक ब्राइटनेस मिल जाता है और ये फ़ोन पांडा ग्लास के प्रोटेक्शन के साथ आता है। वहीं इस फ़ोन के प्रोसेसर का बात करें तो इस फ़ोन में मीडियाटेक का हेलियो जी थर्टी सेवन दिया गया है जो कि ये नॉर्मल यूजर के लिए है। इस फ़ोन में आप गेमिंग बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। ये प्रोसेसर सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल यूजर के लिए बनाया गया है और नॉर्मल यूजर के लिए भी जब आप बहुत कम एप्लीकेशन को फ़ोन में रखेंगे और एकदम नॉर्मल यूज करेंगे, सिंपल वीडियो देखेंगे या फिर थोड़ा बहुत चैटिंग करना, व्हाट्सएप फेसबुक इस टाइप का यूज रहेगा तो ठीक ठाक हो सकता है। उसमें भी ये फ़ोन चार पाँच महीना के बाद जो है हैंग लैग ऐसा प्रॉब्लम इसमें आना स्टार्ट हो जाएगा। वहीं इस फ़ोन के अंततः स्कोर का बात करें तो अंततः स्कोर में ये फ़ोन एक लाख बाईस हज़ार पैंसठ तक का स्कोर कर लेता है। वहीं इस फ़ोन के स्टोरेज और रैम का बात करें तो इस फ़ोन में L P D D R four X RAM और E M M C storage type दिया गया है और ये फ़ोन चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ आता है जिसका कि प्राइस नवासी सौ रुपया रखा गया है। वहीं इस फ़ोन के कैमरा का बात करें तो इस फ़ोन में 16 मेगापिक्सल का मेन कैमरा दिया गया है और दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का दिया गया है और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। वहीं इस फ़ोन के डिस्प्ले व्यूइंग एक्सपीरियंस का बात करें तो सामने से देखने के बाद डिस्प्ले का व्यूइंग एक्सपीरियंस जो है ठीक ठाक होने वाला है, लेकिन जब आप साइड से देखेंगे तो बिल्कुल भी इसका जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है वो अच्छा नहीं होगा। लेकिन हाँ, सामने से देखने पर व्यूइंग एक्सपीरियंस ठीक ठाक है।
और ब्राइटनेस भी ठीक ठाक रहेगा। हाँ आउटडोर में जाने के बाद जो है ब्राइटनेस का प्रॉब्लम आपको हो सकता है इस फोन में। और ये phone out of the box Android 12 के साथ आता है और ये मोटोरोला का फोन है तो इसमें स्टॉक एंड्रॉयड तो मिलेगा ही मिलेगा। और इस फोन के बैटरी का बात करें तो इस फोन में पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है, जो कि 10 वाट के फास्ट चार्ज को सपोर्ट करता है और ये यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ आता है। ये एक अच्छा बात है। और ये फ़ोन फुल चार्ज होने में दो घंटे से ज़्यादा का टाइम लेगा। वहीं इस फ़ोन के कनेक्टिविटी का बात करें तो इस फ़ोन में 4G LTE Bluetooth 5.0 और इसमें डुअल बैंड वाईफाई मिल जाएगा और इसमें एफएम रेडियो मिल जाएगा। वहीं इस फ़ोन में वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट दिया गया है। तो यही कुछ था इस फ़ोन का हाईलाइट स्पेसिफिकेशन। तो देखिए, इस फ़ोन का जो सबसे मेन प्रॉब्लम है ना, वो है इस फ़ोन का प्रोसेसर। बाद बाकी चीज़ों में प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा स्मार्टफोन है, ठीक है। और आप एक नॉर्मल यूजर हैं, थोड़ा भी आप गेमिंग नहीं करना चाहते हैं तो ही इस फ़ोन के साथ जा सकते हैं। अदरवाइज मेरे अनुसार आप अगर पाँच सौ रुपया और अगर लगाएंगे तो रेडमी का एक स्मार्टफोन है रेडमी 10, जिसमें कि स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर दिया गया है, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है और उसमें 6000 एम एच का बैटरी दिया गया है और 18 वाट के फास्ट चार्ज को सपोर्ट करता है। ये तीन चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा है रेडमी 10 में। और अभी ये फ़ोन पंचानवे सौ तक में मिल रहा है, जो कि आपके लिए इस फ़ोन से ज़्यादा बेस्ट डील हो सकता है। लेकिन आप अगर स्टॉक एंड्रॉयड के साथ जाना चाहते हैं, मोटोरोला का स्मार्टफोन आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है तो ही इस फ़ोन के साथ जा सकते हैं। और आप अगर सिर्फ नॉर्मल यूजर हैं तो ही इस फ़ोन को लीजिएगा। थोड़ा भी गेमिंग करने वाले हैं तो मेरे समझ से इस फ़ोन को आपको नहीं लेना चाहिए, रेडमी 10 के साथ जाना चाहिए, ज़्यादा बेस्ट होगा। क्योंकि देखिए, लो प्राइस रेंज में कोई भी जो फ़ोन लेता है तो उसका मेन प्रायोरिटी ये नहीं होता कि बहुत बढ़िया कैमरा मिल जाए, बहुत बढ़िया डिस्प्ले मिल जाए, ऐसा नहीं होता है। उनका मेन प्रायोरिटी होता है कि फ़ोन ठीक ठाक अच्छे से चले, लंबे टाइम तक थोड़ा सा चले, बैटरी बैकअप बढ़िया मिले, फ़ोन चार्ज थोड़ा जल्दी हो जाए, ये सब मेन नीड होता है। तो ये तीन नीड को ना बहुत अच्छे से पूरा करा रेडमी 10, इस, इसलिए मैं उस फ़ोन को सजेस्ट किया हूँ। अदरवाइज आपको नवासी सौ में ये हीलियो जी थर्टी सेवन के साथ ये फ़ोन ठीक लग रहा है तो इस फ़ोन के साथ आप जा सकते हैं। प्रोसेसर के अलावा बाकी चीज़ों में ये फ़ोन ठीक ठाक और बढ़िया है। वैसे इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video.